अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार। सत्तारूढ़ भाजपा के इस दावे को एक बार फिर से विपक्षी दल समझ नहीं पाए हैं। अपने निजी हितों में तमाम दलों के नेता लगे रहे और टोह लगाकर बैठी भाजपा ने इसी मौके का फायदा उठा लिया। लगातार अपने पैंतरे चले और आखिर में Rajasthan की सियासत में एक ऐसा तूफान ला दिया मानो पूरी Congress को ही भाजपा निकल गई हो। Rajasthan में Congress के कई दिग्गज नेताओं सहित राजनीति से जुड़े 32 नेता भाजपा में शामिल हो गए हैं। इनमें कुछ नेता तो Congress में रहते हुए कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं, तो कुछ Congress के टिकट पर लोकसभा का चुनाव भी लड़ चुके हैं। नमस्कार, मैं हूं विजय वर्मा और आज हम बात करेंगे Rajasthan की सियासत में आए उस तूफान की जिसके आगे Congress को BJP की सुनामी नजर आ रही है। दरअसल पहली बार ऐसा हुआ है जब इतनी बड़ी संख्या में एक राष्ट्रीय पार्टी से जुड़े कई दिग्गज नेता दूसरी राष्ट्रीय पार्टी में शामिल हो गए हैं। इन नेताओं में पूर्व विधायक और पूर्व केंद्रीय मंत्री भी शामिल हैं। इसी के साथ एक नेता पूर्व राज्यपाल के बेटे भी हैं और एक नेता हनुमान बेनीवाल की पार्टी आरएलपी के बैनर तले चुनाव लड़कर दूसरे नंबर पर रह चुके हैं। कई नाम ऐसे भी हैं जो विभिन्न सामाजिक संगठनों से जुड़े हैं और चर्चित चेहरे हैं। आइए जानते हैं आखिर कौन-कौन से वे नेता हैं जिन्हें Congress के, खासतौर से Congress ने मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा सब कुछ दिया, लेकिन मौका देखकर अब वे BJP के हो गए हैं। हालांकि इनमें कुछ तो 2023 के विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं देने से खफा थे, तो कई नेता ऐसे हैं जो पहले से ही भाजपा में शामिल होने का मन बना चुके थे। सबसे पहले बात करते हैं Congress के दिग्गज नेता और पूर्व सीएम अशोक गहलोत के खासम खास लालचंद कटारिया की। कटारिया को लेकर सियासी हलकों में लंबे अरसे से चर्चा चल रही थी कि वे भाजपा में शामिल हो सकते हैं, लेकिन Congress पार्टी ने कोई पहल नहीं की। लालचंद कटारिया पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। एक बार आमेर से और दो बार झोटवाड़ा से विधायक रहे हैं। कटारिया दो बार राज्य सरकार में कैबिनेट मंत्री भी रहे हैं। दूसरा नाम आता है राजेंद्र यादव का। Congress के वरिष्ठ नेता रहे हैं, पूर्ववर्ती गहलोत सरकार में मंत्री रह चुके हैं। जयपुर ग्रामीण की कोटपुतली विधानसभा से विधायक रहे हैं। कोटपुतली बहरोड अब नया जिला बन चुका है। इसी तरह विधानसभा चुनाव में टिकट काटे जाने से खफा खिलाड़ी लाल बैरवा ने भी भाजपा का दामन थाम लिया है। धौलपुर जिले की बसेड़ी विधानसभा सीट से खिलाड़ी लाल बैरवा विधायक रह चुके हैं। वे पूर्व में Congress के टिकट पर लोकसभा सांसद भी रह चुके हैं। 2023 के विधानसभा चुनाव में जब Congress ने उनका टिकट काट दिया तो उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ा था। नागौर के मिर्धा परिवार के रिछपाल मिर्धा डेगाना विधानसभा सीट से चार बार Congress के विधायक रह चुके हैं। वे भी BJP के हो चुके हैं। इसी तरह डेगाना से पूर्व विधायक विजयपाल मिर्धा भी BJP में चले गए हैं। Congress ने पिछली बार जबकि रिछपाल मिर्धा का टिकट काटकर Congress ने विजयपाल मिर्धा को दिया था, लेकिन वे विधानसभा चुनाव हार गए थे।
इसी तरह पूर्व राज्यपाल डॉक्टर कमला बेनीवाल के बेटे alok beniwal भी टिकट काटे जाने से खफा थे। अब वे Congress छोड़ भाजपा में शामिल हो गए हैं, जबकि उनकी मां कमला बेनीवाल ने अपना पूरा सियासी सफर Congress के साथ ही पूरा किया था। भीलवाड़ा से लोकसभा चुनाव लड़ चुके रामपाल शर्मा, फुलेरा विधायक रह चुके Congress नेता रामनारायण, अनिल व्यास, ओंकार सिंह चौधरी, गोपाल राम कुंकड़ा, डॉक्टर अशोक जांगिड़ भाजपा में शामिल हो चुके हैं। Rajasthan की पहली बॉडी बिल्डर और अंतर्राष्ट्रीय गोल्ड मेडलिस्ट priya singh meghwal, जो कि सोशल मीडिया पर भी इन दिनों काफी चर्चाओं में रहती है, वे भी BJP में शामिल हो चुकी हैं। प्रिया सिंह तीन बार मिस Rajasthan रह चुके हैं। वे समाज कल्याण विभाग की ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुकी है। इसके अलावा Congress सेवा दल के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके सुरेश चौधरी, राजेंद्र परसवाल, शैतान सिंह मेहरड़ा, जगन्नाथ बुरड़क, हरजीराम बुरड़क पूर्व के कृषि मंत्री के बेटे हैं, रामनारायण झाझड़ा, कर्मवीर चौधरी, कुलदीप ढेवा, बच्चू सिंह चौधरी, रामलाल मीणा, महेश शर्मा, रणजीत सिंह, मधुसूदन शर्मा, सुनीता चौधरी, मदनलाल अटवाल, प्यारेलाल शर्मा, महेश शर्मा, राम खिलाड़ी शर्मा, रूपा रूघाराम महिया, भियाराम पड़ीवाल भी भाजपा में शामिल हो गए हैं। तो देखा कितनी लंबी फहरिस्त है। अब सवाल उठता है कि पिछले विधानसभा चुनाव में तीन महत्वपूर्ण राज्यों में अपनी सरकार गंवा चुकी Congress की रणनीति कमजोर है या फिर भाजपा की जीत के आंकड़ों को देखकर, बड़े कारवां को देखकर ये कांग्रेसी नेता दल बदल हो गए। हालांकि इसके सही मायने एआईसीसी के दिग्गजों के पास भी नहीं है। सत्तारूढ़ भाजपा को कोसने के अलावा उनके पास अब कुछ भी नहीं रह गया है। Congress के जिन नेताओं को Congress ने पाला पोसा, बड़ा किया, मान सम्मान दिया, पद दिया, प्रतिष्ठा दी, वे ही आज Congress को अब खटखड़े में खड़ा कर रहे हैं। उनके पास Congress छोड़ने के पीछे गिने चुने कारण ही हैं। कोई कह रहा है Congress में परिवारवाद है, तो कोई पिछले विधानसभा चुनाव में टिकट नहीं मिलने के साथ ही पूर्व सीएम की मनमानी से खफा है। लेकिन लालचंद कटारिया के BJP में जाने के फैसले को लेकर Congress सख्ते में आ गई है, क्योंकि कटारिया की गहलोत से भी अच्छी बनती थी तो आला कमान से भी। Rajasthan में कैबिनेट मंत्री जैसे महत्वपूर्ण पद पर रहे तो यूपीए सरकार में केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। उनका टिकट इस बार भी लोकसभा के लिए तय माना जा रहा था। हालांकि कटारिया से पहले महेंद्रजीत सिंह मालविया भी BJP में शामिल हो चुके हैं। इसके अलावा विधानसभा चुनाव के दौरान भी कई ऐसे नेता जिनको Congress ने पहचान दिलाई, वे भी BJP में शामिल हुए हैं। हालांकि सियासी हलकों में दबे मुंह आवाज आती है कि Congress की डूबती नैया की सवारी कोई नहीं करना चाहता। खैर, फिलहाल Congress के लिए लोकसभा चुनाव की राह और भी मुश्किल हो गई है। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।